अगली खबर आपको बताते हैं दिल्ली देहरदून हाईवे सडक धस गई है साहरनपूर में सडक का आधा हिस्सा धस गया शिवालिक की पहाडियों से आ रहे है पानी की तेज बहाव की वज़े से सडक का ये बुरा हाल हुआ है सडक तूड गई दून हाईवे से संपर्क तूड गया उत्तर प्रदेश और उत्तराखन की पुलिस ने अब रूट डाइवर्जिन किया है ये तस्वीर आप देख रही है ये दिल्ली देहरदून हाईवे और यही पर ये सडक धसी है देख रहे हैं आप किस तरीके से ये पाने का तेज बहाव इस बार मौनसून की सीजन में जो आया होगा नीचे से अंदर ही अंदर से ये सडक के हिस्से को काटता चला गया और सडक का ये हिस्सा धस गया अनिमत ये रही कि जिस वक्त ये सडक का हिस्सा धसा उस वक्त यहां से कोई गारी नहीं गुज़र रही वर ना सोचे लोगों की जान पर बन सकती है फिलाल मलबा रटाने का काम चल रहा है और अभी भी दूसरे हिस्से से आप देख रहे हैं गारीयों की आवजाही भी जारी है पतरकरता कोई emotion नहीं है ना अपना कोई ग्यान देना है और ना कोई विचार थोकना है पतरकरता क्या है? पतरकरता का मतलब है सही जानकारी एकठ़ा करना और तथे बताना पतरकरता आज जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात 9 बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम है जगविंदर पठियाल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सत्रह जुलाई से सोबबार से शुक्वार रात 9 बजे सिर्फ एबीपी न्यूज पर एबीपी न्यूज आपको रखे आगे